Hello students, once again welcome back to the channel और एक और इंपॉर्टेट वीडियो है यहाँ पर जो AKTU का कॉलेज है बुंदेलखंड इंस्टिटीट आफ इंजिनिरिक और टेक्नॉलजी BIT जासी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं इस कॉलेज की सबसे कुछ खास बात हैं किई आपर आपको सबसे जादा जो हर साल पर इयर यहाँ पर जो गेट के स्कॉरर सैं जो भी गेट के बचि श्टु़टेंट्स एकजाम देते हैं इस वीडियो में आपको देटेर्लिम जानकारे मिलेगी वीडियो को स्टार्ट करने से पपले अब सभी से र便利 weist करोंगा की चैनल को पर फेलिबार है तो चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो पसंदाथ है तो वीडियो को लाइक करिएगा चलिज चुरू करते हैं मुंदेलखंट इंस्टिटूट ऑफ इंजनियन एट टेक्नॉलजी यूपी से आने वाज़े जो स्टूडेंट्स हैं और यूपी की जो स्टेट लेवल की कांसिलिंग होती है और उसमें जो AKTU की कांसिलिंग है तो वो बाहर के NIT जे बाहर के कई सारे ओप्शन को अवाइड करते हैं अगर उनको IT, BIT या के NIT सुल्टानपूर इन में से कोई गवर्मेंट कॉलेज में ऑप्शन बनता है तो ऐसी क्या बात है कि इस कॉलेज को बहुत ज़्यादा प्रफरेंस में रखते हैं इसकी कट-off क्या रहती है, one by one सारी चीजन जानेगी तो बुंदेलखंट इंस्टिट आफ इंजिरिंगे टेक्नोलजी या अपका बुंदेलखंट में लोकेटटट है यूपी के बिसे कि जहांसी लोकेशन पे जहांसी शेहर में है अगर college type की बात करें तो college type आपका autonomous engineering college है जो की AKTU से affiliated है लेकिन यो कहीं न कहीं यहाँ पर यह अपका college type की अगर बात करें तो autonomous engineering college है जहाँ पर autonomous का मतलब यहाँ पर government जो core added जो government added branches है वो भी है साथी साथ कुछ seats यहाँ पर self finance होती है self finance और added वे difference क्या होता है जो self finance seat होती है उनमें से जो थोड़ी सी fee structure होती है fees का थोड़ा difference होता है थोड़ी सी fees वहाँ पर आपको ज्यादा होती है तो यहाँ पर fee structure भी आपको दो category का मिलेगा जो self finance की seats है उनमें fee structure लगवग आपका 80,000 के राउंड है आगे मैं इसमें clear कर दूँगा exactly कि कितना है बाकी आपको जो government added branches है उनमें fee structure यहाँ काफी कम है 61,000 आपको पर year fee structure यहाँ पर government added branch में लगता है तो basically आपका A.K.T.S. related college है जहाँ पर आपको 3-4 courses मिल जाएंगे B.Tech मिल जाएगा जितने भी J.M.A.N. के students है वो J.M.A.N. के exam उनको देना होगा क्योंकि पहले यह college UP का state level exam होता था वहाँ से अपना admissions लेते थे लेकिन अब आपको J.E. का exam देना पड़ेगा और UP की state counseling से यह college option आपको मिलेगा H.B.T.U. और यह सारे sequence की जब बात करते है I.E.T. लगनाओ की बात करते है H.B.T.U. की बात करते है तो second आपको कहिने का यह एक अच्छा options कई सारे बच्चे है इनका मैंने choice feeling खुद किया हुआ उनका preference हर बार हम discuss करते है अपने साथ में तो students का क्या रहता है कि sir I.T. B.I.T. K.N.I.T. इसके बाद जो top colleges है उनको top private college है उनको preference में रखते है तो यह आपका कहने वन अब दा फेवरेट college option रहता है UP students का जो EKT UP counselling में जो students counselling कराते है Establishment यह भी बात करें 1996 का यह college है This institute is affiliated to Dr. A.P. Jalbukalam Technical University Location के अगर बात करें तो Jhansi में बुंदेलखन कानपूर रोड जो आपका है National I.O 25 बुंदेलखन जहासी उत्तरपदेश तो आपका यह college जहासी में located है अब यह आपर बात करते हैं कि campus area क्या है 240 acres का यह campus area है जहाँ पर आपको UGPG courses मिल जाते है B.Tech और M.Tech program मिल जाता है MBA program मिल जाता है admission mode की बात करें तो admission mode में आपको basically B.Tech के लिए आपको JMS देना है JMS का exam देना है और MBA बगारा course के लिए आप CUET का exam दे सकते है Fee structure में आपको बता है जो government वाला है वो 61,000 per year है जो added जो self finance seats है उस पर Fee structure थोड़ी सी आपको ज्यादा मिलेगी Around 80,000 के असपास 80,000 प्लस आपको approximate Fee structure मिलने वाला है Hostel Fees की बात करें तो hostel Fees का जो एक तरीके से जो चार्ज है या rent आप समझ लीजिए वो आपको 9,600 लगबग 96,000 हो 10,000 के राउंड आपको Hostel Fees लगने वाली है पूरे एक साल की और जो मिस का चार्ज होगा वो पर समिस्टर आप से चार्ज किया जाएगा वो आपको सिर्फ 14,000 होगा तो कहीं न कहीं अगर Finance के विहाब पे देखे तो Finance के विहाब पे यह बहुत फॉर्ड़बल कॉलेज है इन्वेस्टमेंट के इसाब से बहुत कम इन्वेस्टमेंट करने वाले हो और आपको एकाडमिक्स काफी अच्छी मिलने वाले है अदर क्या क्या फसिलिटीज आपको यहां मिलेगी Hostel है यह पर 24x7 आपको इंटरनेट है Central Library है Canteens है Bank and Post Office आपको मिलेगा Guest House वगरा कई बार parents वगरा विजिट करते हैं तो उनको Guest House में stay करने के लिए हाँ पर है Sports की सारे facilities है Student Activity Center है Auditorium and Seminar Hall है Gym है Medical facilities आपको मिलती है Transportation वाली facilities भी आपको काफी अच्छी मिल जाती है क्योंकि यह National Highway से Connected College है अगर हम branches की बात करें Mode of Edivision पर भी आएगे Cut-off भी हम बात करेंगे क्या cut-off आपकी रहने वाली है अगर branches की बात करेंगे तो branches आपको यहां पर branches और seat intake क्या-क्या मिलेगा Seat Intake चार साल का जो B.Tech program है उसमें 7 branches अवेलबल हैं आपर 7 branches में Civil Engineering में 45 seats है यह आप मैं official website से ही data आपको बता रहा है Electrical Engineering में भी यहां पर 60 seats अवेलबल है Electronics and Communication Engineering जो आपको ECE branch है उसमें भी आपको 60 seats आपको मिल जाती है Information Technology में आपको यहां पर 40 seats अवेलबल मिलेगी Mechanical Engineering में भी यहां पर 45 seats आपको मिलेगी Electrical Engineering और Information Technology Are running under Self-Finance Scheme Electrical Engineering और आपको Information Technology है वो आपका Self-Finance में है इसका मलब जो IT और Mechanical होगी उसकी जो fees होगी वो आपको 80,000 प्लस पढ़ने वाली है थोड़ी सी जादा रहेगी बाकी जो core branches है उनमें आपकी fees रहेगी 61,000 यहां पर cut-off की बात करते हैं आपकी रहने वाली है अगर हम लास्ट लियर का 4th round का cut-off में आपको बता रहा हूँ यहां पर 81,000 को जो 4th round का cut-off रहा है UP State Counseling का वहां पर All India Quota और Home State Quota दो के विहाफ पर आपर जो rank है Civil Engineering की बात करें तो जो Home State में Civil Engineering यहां पर मिला हुआ है 99,991 में आपको इसे लेके 99,000 तक आपको यहां पर seat मिली हुआ लगबग एक लाक के अंदर आपको Civil Engineering यहां पर मिल रहा है अब यहां पर General की यह cut-off नहीं है यह आपको General OBC, SC, HD भी हो सकता है तो क्योंकि अगर आप बात करोगे भी Computer Science तो Computer Science के cut-off यहां पर 46,000 है Home State की 40,338 rank तक जा रही है और 49,000 है मतलब अब को अगर यह पर Computer Science चाहिए तो आपको 50,000 के अंदर rank होना चाहिए 50,000 के अंदर आपको J-Main में आपकी rank होनी चाहिए तो यहां पर आपको Computer Science branch मिल जाएगी इसी के साथ आपको Electrical Engineering के बात करने है Electrical Engineering में आपको 74,671 यह All India Kota वाली rank है 80-82,000 तक आपको Electrical Engineering में आपको मिल जाएगी Other branches की बात करें तो ECE में जो Home State का cut-off है UP वाले students के लिए वहां पर 64,000 है 64,000 से 64,000 तक आपको मिल जाएगा Information Technology IT branch IT branch जो है 54,000 से 57,000 तक मिलेगा इसमें से थोड़ी बहुत rank आपकी जाएगी जाएगी क्योंकि दो राउंड अभी जो Spot Round हुएते जो Last Round उन में से कुछ बार क्या रहता है कि Seats Vacant हो जाती है या कुछ Seats अगर रह जाती है तो Spot Round में भी यहाँ पर Counseling होती है तो Spot Round वाले कैटगरी में कुछ जो Rank है आपकी वो Open हो जाती है ज्यादा Rank तक भी आपको और भी ज्यादा Rank तक मिलने के चांसेज यहाँ पर हैं तो मतलब लगबग अगर आपके 60,000 आप यहाँ पे तो 65,000 यहाँ पर 70,000 तक आप ले सकते हो कि आपको चांसेज दो रहेंगे कि आपको यहाँ पर CSI IT में ऑप्शन मिल जाए इसके बाद मेकेनकल इंजिनरिंग में आपको 86,000 से 91,000 तक यहाँ पर आप Home State कैटगरी में अलॉर्टमेंट हुई है Chemical Engineering में 86,000 से 91,000 तक यहाँ भी आपको अपर विजिट करती हैं क्योंकि स्टुडेंट का भी कही न कहीं मानना होता है कि जो अच्छे गॉर्मेंट कॉलेज में जो Academics है और उनको जो Hard working student मिलेंगे Hard working candidates उनकी कमपनी के लिए मिलेंगे इसलिए आपर लगबग ज़्यादा तर अच्छी कमपनीया विजिट करती है Average Package की बात करें तो लगबग साड़े 5 लाग के अराउंट के रहती है Computer Science का Package थोड़ा सापका जादा हो जाता है कही बाद आपको Private Colleges में जो कि इस से कम राइंग पर आते होंगे अच्छे नंबर आप स्टूडेंट याप से सेलेक्शन बच्चों का होता है कट आफ के बारे में एक आइडिया मिलके होगा बाकी कुछ भी आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो आपनीके नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं तक यू वरी मुच, कीप वच्छिंग, स्टेए कनेक्टेट